Hello and welcome students, welcome to our YouTube channel. आज के वीडियो में मैं आप लोगों को डिफ्रेंशिएशन बताने वाली हूँ अल्कोहल्स एंड फेनॉल्स के बारे में। तो प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, तभी आप अच्छे तरीके से समझ पाएंगे कि आपको एग्जामिनेशन में कैसे पॉइंट्स में लिखना है और कैसे आप मार्क्स अच्छे स्कोर कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना टाइम को वेस्ट किए हुए। Let's get started. तो यहाँ क्वेश्चन है difference between alcohol and phenols. तो एक साइड में अल्कोहल लिखेंगे, दूसरे साइड में फिनॉल लिखेंगे। कई बार बच्चे गलत कर देते हैं, ऊपर में अल्कोहल का कैरेक्टरिस्टिक जितना उन, उस बारे में होता है वो लिख देते हैं, नीचे में फिनॉल के बारे में लिख देते हैं। तो ये गलत बात होती है, इस तरीके से आपको नहीं लिखना होता है। बीच में रूलर की हेल्प से एक लाइन की ड्रॉ कर लीजिए, उसके बाद एक साइड में अल्कोहल और दूसरे साइड में फिनॉल, जो भी टॉपिक होता है डिफरेंस बिटवीन का वो आप लिख करके उसके बारे में बताइए। चलिए आपको मैं अपने तरीका बता दिया, अब आपके इसको बता देती हूँ कि अल्कोहल और फिनॉल का डिफ्रेंसिएशन क्या होता है। तो स्टूडेंट्स, अल्कोहल क्या होता है? Alcohol is an group, alcohol is a compound where its molecule consists of one or more hydroxyl group which is further attached to a carbon group. Alcohol क्या होता है? Alcohol is a compound where its molecule consists of one or more hydroxyl group which is further attached to a carbon group. Phenols क्या होता है? Phenols on the other hand is a compound consisting of a hydroxyl group bonded directly to an aromatic hydrocarbon group. ठीक है, फिनॉल क्या होता है? Phenol on other hand is a compound consisting of a hydroxyl group bonded directly to an aromatic hydrocarbon group. Now next, alcohol. Alcohol का सेकंड क्या है? Alcohols are said to be aliphatic hydrocarbons. Alcohols क्या होता है? एलिफैटिक हाइड्रोकार्बन होता है। फिनॉल्स क्या होता है? Phenols are mainly aromatic hydrocarbons. Alcohol क्या है? एलिफैटिक हाइड्रोकार्बन है। वहीं फिनॉल क्या है? एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन है। तो एलिफैटिक एरोमेटिक याद रखिएगा। Number three, point number three है, in comparison to phenol alcohols are less acidic. In comparison अगर हम करेंगे अल्कोहल और फिनॉल के बीच में, तो अल्कोहल जो होता है वो लेस एसिडिक होता है, वो कम एसिडिक होता है। Phenol, phenols are acidic in nature and should be diluted before using it. Phenol जो होता है वो एसिडिक होता है नेचर का, और उसको जब भी हमें यूज़ करना होता है तो उसको अच्छे तरीके से मिला करके यूज़ करना होता है, ठीक है, डाइल्यूट कर लेना होता है। Now number four, number four है, in terms of uses alcohol is main ingredient in alcoholic beverages. They are also used in ink, pharma ink and many other industry. Alcohol कैची में यूज होता है? In terms of uses alcohol is main ingredient in alcoholic beverages. They are also used in ink, ink में भी यूज होता है, फार्मा इंक में भी यूज होता है और दूसरे इंडस्ट्रीज में भी यूज होता है। Now next, phenol क्या होता है? Phenols are mainly used in medicinal products and antiseptic agent. Phenols जो है वो मेडिसिनल प्रोडक्ट के लिए ज़्यादा यूज़ होता है, स्पेशली डिटॉल वगैरह के लिए। जब भी आप कोई एंटीसेप्टिक प्रोडक्ट देखेंगे, सच एज डिटॉल हो गया या सेवलॉन हो गया, तो उसमें ये फिनॉल्स होता है, ठीक है।
एंटीसेप्टिक एजेंट्स में। Now next number five number five है alcohols are mostly colourless and they are in liquid state. Alcohol कैसा होता है? अल्कोहल अल्कोहल जो होता है वो कलरलेस होता है और वो लिक्विड होता है स्टेट में, ठीक है। फिनॉल्स कैसा होता है? Phenols are colourless solid in form of crystal. Phenols कैसा होता है? क्रिस्टल फॉर्म में होता है। लिक्विड फॉर्म में क्या होता है? अल्कोहल, और क्रिस्टल फॉर्म में क्या होता है? फिनॉल। तो दोस्तों स्टूडेंट्स, मुझे उम्मीद है कि आपको इसका जितना भी मैंने आपको डिफ्रेंशिएशन बताया है बिल्कुल क्लियर हो गया होगा, अच्छे तरीके से आप समझ पाए होंगे और एग्जामिनेशन में इसी तरीके से लिख करके आएंगे डिफ्रेंशिएशन जैसा मैंने आप लोगों को बताया था। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। मैं मिलती हूँ आपसे अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।